नमस्कार दोस्तों, रिवीजन हब में आपका स्वागत है तो चलिए आज हम डिसकस करेंगे जनरल साइन्स के कुछ महत्पुर्ण कोश्चन जो आने वाले सभी एक्जामों के लिए अति महत्यपुर्ण है और बार-बार ऐसा कोश्चन एससी, रेलवे, इन सब एक्जामों में पूछा जाता है ठीक है दोस्तों, चलिए अगलक तो कुश्चन डिसकस करते हैं पहला कुश्चन है, आईरन सरवाधिक पाया जाता है तो पालक के पत्तों में पाया जाता है ठीक है दोस्तों अगला कोशन देखते हैं अगला कोशन है मीना माता रोग होता है जल में होता है ठीक है दोस्तों और मीना माता किस से होता है तो पाड़ा के कमी से होता है ठीक है दोस्तों अगला कोशन है ओपरेशन फ्लर्ड संबंदित है तो ओपरेशन फ्लर्ड जो है दु और लाता हमाहॉचला को अगला। अगला सानकी है। तो green house प्रभाव जो उत्पन करती है carbon dioxide उत्पन करती है ठीक है दोस्तों और carbon dioxide का सुत्र क्या होता है CO2 ठीक है अगला question देखते है अगला question है मसूरों से खून आना किस vitamin के कमी के कारण होता है तो vitamin C की कमी के कारण और vitamin C का सबसे अच्छा स्रोत कौन सा है तो आवला आवला जो तो penicillin जो है वो कवक से प्राप्त होता है और penicillin की खोज की थी लूई पास्चर ठीक है दोस्तों अगला question देखते हैं enzyme एक विशेश परकार का होता है तो enzyme एक विशेश परकार का per protein protein होता है तो ठीक है अगला question देखते हैं perotein protein ठीक है अगला दिखते हैं पौधों के लिए प्रांदायनी गैस कौन सी है तो पौधों के लिए प्रांदायनी गैस कारमन डियोकसाइड है और पौधों कौन सी गैस छोड़ती है तो पौधा जो है वो ऑक्सीजन गैस छोड़ती है ठीक है दोस्तों और पौधा अपना भोजन प्रकास संसल के द्वारा करती है अगला कोशिका भित्ती पाई जाती है तो कोशिका भित्ती जो हो पादप में पाई जाती है जबकि कोशिका जिल्ली की बात करें तो कोशिका जिल्ली पादप और जन्तु कोशिका दोनों में पाई जाती है ठीक है अगला कोशिका देखते हैं अगला कोश अर्ध सुत्री विभाजन होता है तो अर्ध सुत्री विभाजन केवल जनन कोशिका में होता है ठीक है अगला कोश्चन देखते हैं लाल वो भूरे सैवाल पाये जाते हैं तो लाल और भूरे सैवाल समुंद्र में पाये जाते हैं ठीक है दोस्तों अगला कोश्चन देखते ह मनुस में दाद रोग होता है तो मनुस में दाद खाद खुजली ये सब जो होता है वो कवक के द्वारा होता है ठीक है दोस्तों अगला कोस्टन देखते हैं अगला कोस्टन है एक ग्राम वसा में उर्जा प्राप्त होती है तो एक ग्राम वसा में 9 केलोरी उर्जा प्राप्त होती है ठीक है अगला कुश्चन देखते हैं अगला कुश्चन है एंटी बोडी के निर्मान में सहायता होता है तो एंटी बोडी के निर्मान में पैरोटीन प्रोटीन जो होता है वो सहायता करता है ठीक है अगला कुश्चन देखते हैं अगला कुश्चन है नारियों को स्व तो पितरस जो होता है वो लीवर से निकलता है ठीक है दोस्तों उसके बाद अगला हाँ तो यहीं कोश्चन समाप्त होता है तो अगर आप लोगों को कोश्चन अच्छा लगा होगा तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और आने वाले वीडियो में इससे भी अच्छ अच्छे कोश्चन हम लाते रहेंगे ठीक है दोस्तों धन्यवाद